हम सब की यह common complain रहती है कि हमाई पास time नहीं है मैं exercise करना चाहती हूँ मगर मेरे पास time नहीं है मैं अपना dream project स्टार्ट करना चाहती हूँ मगर मेरे पास time नहीं है हम सब को 24 घंटे मिले होते है मगर कुछ लोग उसमें job भी कर लेते है फैमिली के साथ vacation पर भी चले जाते है full marathon भी दौड लेते है और हमें सास लेने की फुरसद भी नहीं मिलती चलिए देखे कैसे हम अपने लिए और time कारवाउट कर सकते है पहला अपने bad time में happy moments inject करिए for example जब आप commute कर रहे हैं या घर के काम कर रहे हैं उस time आप अपना favorite music या audiobook सुन सकते हैं या stock market में कैसे invest करना है या नया business कैसे start करना है उसका podcast सुन सकते हैं second जो काम आपको बिल्कुल पसंद नहीं है आप उसको outsource कर सकते हैं या delegate कर सकते हैं for example घर की deep cleaning हो गई या grocery shopping हो गई आप उसको outsource कर सकते हैं तीसरा, अपने free time का सही use करिए most of the time हम लोग अपना free time सोने में या movie देखने में या online shopping में निकाल देते हैं उसके जगे आप exercise कर सकते हैं volunteering कर सकते हैं या नई hobby pursue कर सकते हैं अपने पास एक list रखिए जिसमें वो सारी activities लिखी हो जो आपको करना पसंद हो जैसे ही आपके पास free time available होता है आप उस list को refer कर सकते हैं उसमें से कोई activity चुन सकते हैं ये छोटे-छोटे steps लेके आपको feel होगा कि आपका अपने time पर better control है